नमस्कार साथियों NIOS के कम्युनिटी हेल्थ ट्रेनिंग प्रोग्राम में आप सभी का फिर स्वागत है। और आप जानते हैं कि कम्युनिटी हेल्थ ट्रेनिंग प्रोग्राम में आप एक एक करके सारे विषयों के जो टॉपिक्स हैं वो पढ़ रहे हैं। सेकंड जो आपका विषय है, बहुत इम्पोर्टेंट विषय है maternal and child health care, मातृत्व एवं शिशु स्वास्थ्य देखभाल। तो इसके साथ ही इसमें जो टॉपिक्स हैं अलग अलग, अभी तक आपने फर्स्ट सेकंड थर्ड जो टॉपिक हैं, यानी स्तनपान आपका जो था वो थर्ड टॉपिक था, वो आपने पढ़ा और उसकी इम्पोर्टेंस आपने जानी और कितना आ, किस तरह से ये इम्पोर्टेंट है सभी के लिए और हेल्थ वर्कर्स का इसमें कितना बड़ा रोल है वो भी आपने जाना। यहाँ पर जो आज का जो हमारा जो यूनिट है वो है National Health Program, यानी कि राष्ट्रीय स्वास्थ्य कार्यक्रम। आपने कभी विचार किया है, कभी देखा है कि कई बार जो कैंप लगते हैं, कई बार स्कूलों में टीकाकरण का प्रावधान किया जाता है, कई बार गाँवों में आकर के या शहरों में भी वार्ड में बैठ कर के कुछ निश्चित प्लेसेस पर गवर्नमेंट टीकाकरण से संबंधित अभियान चलाती है और हम लोग सब जाते हैं तो बच्चों का टीकाकरण होता है, माताओं का टीकाकरण किया जाता है। तो ये सब, ये योजनाएँ क्या हैं, कभी आपने इस पर विचार किया है? तो यदि हम इस पर विचार करें तो हम देखेंगे कि सरकार मिलकर के, यानी कि हमारी केंद्र सरकार और राज्य सरकारें आपस में मिलकर के स्वास्थ्य से संबंधित कुछ कार्यक्रम चलाती हैं जो कि हेल्थ मिशन के लिए बहुत आवश्यक है। और इन कार्यक्रमों के माध्यम से आप एक एक कार्यक्रम से रूबरू होंगे। इसमें कुछ नेशनल हेल्थ प्रोग्राम्स की हम बात कर रहे हैं मुख्य रूप से, और साथ में भी स्टेट से संबंधित भी कुछ कार्यक्रम विशेष रूप से स्टेट गवर्नमेंट भी चलाती है, लेकिन संयुक्त रूप से ये कार्यक्रम ज़्यादातर हर राज्य में जो है वो लागू होते हैं। तो आज इस कार्यक्रम के लिए जो आपका National Health Program है, इस पर डॉक्टर निधि जो फिजिशियन हैं हमारे साथ स्टूडियो में हैं, वो उनके साथ ये चर्चा होगी। मैं उनका सबसे पहले स्वागत करता हूं। आपका बहुत बहुत स्वागत है डॉक्टर निधि जी, नमस्कार।
नमस्कार, धन्यवाद।
और डॉक्टर निधि जी आपको बताएंगे कि आ, कितने प्रोग्राम्स हमारे नेशनल हेल्थ प्रोग्राम्स हैं, किस तरह से वो आ, समाज में और पूरे उसमें जनसंख्या के हिसाब से लागू होते हैं, स्टेट में स्टेट सरकार सरकार के साथ मिलकर के किस तरह से उनको आगे बढ़ाती है और किस तरह से हमारे स्वास्थ्य को ठीक रखने में ये पूरा अपना रोल प्ले करते हैं। और इसमें ख़ास तौर से अब बात आती है कि ये प्रोग्राम तो ठीक है, लेकिन हेल्थ वर्कर्स का भी इसमें एक बहुत बड़ा रोल होता है, तो वो रोल आपको समझना है।
नमस्कार शिक्षार्थियों, जैसा कि अभी सर ने आपको बताया कि आज हम राष्ट्रीय स्वास्थ्य कार्यक्रम के बारे में चर्चा करेंगे। इससे पहले आप मातृ एवं शिशु देखभाल के बारे में पढ़ चुके हैं। तो आज हम राष्ट्रीय स्वास्थ्य कार्यक्रम क्या है, इसमें कैसे कार्यक्रम या कौन-कौन से कार्यक्रम लिए जाते हैं, ये सब हम पढ़ेंगे। क्योंकि आप सब का विषय जन स्वास्थ्य है, तो इसलिए राष्ट्रीय स्वास्थ्य कार्यक्रम आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण विषय है, जिसे आप सब लोगों को ध्यान से पढ़ना चाहिए। जन स्वास्थ्य का संदर्भ जनसंख्या के बीच समग्र रूप से रोगों की रोकथाम करने, स्वास्थ्य और दीर्घ जीवन को बढ़ावा देने के लिए सभी संगठित सार्वजनिक या निजी उपायों से है। इसकी गतिविधियों का उद्देश्य ऐसी दशाएँ उपलब्ध कराना है जिसमें लोग स्वस्थ रह सकें और पूरी जनसंख्या पर ध्यान केंद्रित कर सकें, ना कि व्यक्तिगत रोगियों और रोगों पर। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने ये जन समुदाय के बारे में, जन स्वास्थ्य के बारे में अपनी डेफिनेशन दी है, बताया है कि जो जन स्वास्थ्य है उसका संदर्भ जनसंख्या के बीच आपको रोगों की रोकथाम करने, स्वास्थ्य को बढ़ाने, दीर्घ जीवन को बढ़ाने के लिए सभी संगठित उपाय, जिसमें कि सार्वजनिक पब्लिक या फिर गवर्नमेंट की तरफ से कोई भी उपाय यदि होते हैं तो वह सब जन स्वास्थ्य के अंतर्गत आते हैं। इसमें आप लोगों का उद्देश्य ये है कि ऐसी दशाएँ, ऐसी स्थितियाँ उपलब्ध कराना है जिसमें लोग स्वस्थ रह सकें और जनसंख्या पर ध्यान केंद्रित कर सकें, और आप ये ना हो कि केवल एक रोग को या एक व्यक्ति के ऊपर आपका ध्यान केंद्रित है, बल्कि पूरी जनसंख्या पर आपका ध्यान केंद्रित रहे। ये सब जन स्वास्थ्य का हमारा संदर्भ है। तो इसीलिए हमारा जो राष्ट्रीय स्वास्थ्य कार्यक्रम है उसका महत्व और भी बढ़ जाता है, क्योंकि आप लोग हेल्थ वर्कर के रूप में जन जन तक पहुंच सकते हैं और लोगों की मदद कर सकते हैं। आइए जानते हैं कि राष्ट्रीय स्वास्थ्य कार्यक्रम क्या है। कोई भी राष्ट्र तभी निर्माण हो सकता है जबकि नागरिक स्वस्थ हो, अतः स्वस्थ नागरिक ही स्वस्थ राष्ट्र का निर्माण कर सकते हैं। अतः नागरिकों के जीवन स्तर में, स्वास्थ्य में सुधार के लिए सरकार कई स्वास्थ्य कार्यक्रम राष्ट्रीय स्तर पर चलाती है, जिन्हें हम राष्ट्रीय स्वास्थ्य कार्यक्रम कहते हैं। अब इसमें नियंत्रण नियंत्रण एवं उन्मूलन कार्यक्रम कौन से हैं या कैसे हैं, इनके बारे में जानते हैं। रोग पर नियंत्रण प्राप्त करने के लिए जो कार्यक्रम चलाए जाते हैं वे नियंत्रण कार्यक्रम के अंतर्गत आते हैं, तथा जिस रोग को जड़ मूल से समाप्त करने के लिए जो कार्यक्रम चलाए जाते हैं वे उन्मूलन कार्यक्रम के अंतर्गत आते हैं।
राष्ट्रीय कार्यक्रम में क्या से लेते हैं हम लोग किसी भी रोग को? जब कोई रोग संपूर्ण देश में व्याप्त हो एवं देश के प्राय सभी क्षेत्रों में लोगों को प्रभावित कर रहा हो तथा उसकी निरंतर वृद्धि हो रही हो तो ऐसी परिस्थिति में उस रोग को राष्ट्रीय कार्यक्रम में सम्मिलित कर लिया जाता है। जैसे कि आपने देखा है कि पोलियो अभियान है, पल्स पोलियो अभियान है, ये पूरे देश में चलाया जाता है। तो इस तरह से कोई भी यदि रोग है जो संपूर्ण देश में व्याप्त हो रहा है या फिर देश के प्राय सभी क्षेत्रों में लोगों को प्रभावित कर रहा है या उसकी निरंतर वृद्धि हो रही है तो ऐसे में उस रोग को राष्ट्रीय कार्यक्रम के अंतर्गत ले लिया जाता है। विभिन्न रोगों के नियंत्रण एवं उन्मूलन के लिए राष्ट्रीय स्तर पर कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं। ये कार्यक्रम केंद्र सरकार तथा राज्य सरकारों द्वारा संयुक्त रूप से चलाए जाते हैं। साथ ही विश्व स्तरीय संस्थाएँ एवं संगठनों जैसे विश्व स्वास्थ्य संगठन WHO का भी इनमें अपेक्षित सहयोग प्राप्त होता है। राष्ट्रीय स्वास्थ्य कार्यक्रम की आवश्यकता। हमें इस देश में राष्ट्रीय स्वास्थ्य कार्यक्रम चलाने की आवश्यकता क्यों पड़ी? क्योंकि ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों में स्वास्थ्य प्रणाली के बीच में बहुत ज़्यादा असमानता थी। ग्रामीण क्षेत्र के लोगों को ज़्यादा स्वा, स्वास्थ्य सेवाएँ उपलब्ध नहीं हो पा रही थी तो इसीलिए राष्ट्रीय स्वास्थ्य कार्यक्रम की आवश्यकता पड़ी। ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों में स्वास्थ्य प्रणाली को सुदृढ़ करना तथा उनके बीच असमानता को कम करना, इसके लिए हमने राष्ट्रीय स्वास्थ्य कार्यक्रम की पहल करी और स्वास्थ्य सेवाओं का विस्तार करना, जिससे संक्रामक और गैर संक्रामक बीमारियों से के दोहरे बोझ से निपटा जा सके, जिससे बेहतर जीवन की प्राप्ति हो। यदि मनुष्य स्वस्थ रहेगा, बेहतर जीवन प्राप्त कर पाएगा, तभी वह एक बेहतर जीवन प्राप्त कर सकता है। राष्ट्रीय स्वास्थ्य कार्यक्रम का लक्ष्य समान, न्यायसंगत, सस्ती और गुणवत्तापूर्ण स्वास्थ्य परिचर्या सेवाओं की सार्वभौमिक पहुँच सुनिश्चित करना है, जो कि लोगों की ज़रूरतों के प्रति उत्तरदायी हो तथा लोगों की आवश्यकता के प्रति संवेदनशील हो। भारत में प्रमुख स्वास्थ्य कार्यक्रम और योजनाएँ। भारत सरकार ने 2005 में देश के ग्रामीण क्षेत्रों में रहने वाले लोगों को सुलभ, सस्ती और गुणवत्तापूर्ण स्वास्थ्य सुविधा प्रदान करने के लिए राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन की शुरुआत की, जिसे हम एनआरएचएम के नाम से जानते हैं, राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन के नाम से जानते हैं। मिशन का उद्देश्य मातृ और शिशु मृत्यु दर कम करना और ख़ास तौर से कमज़ोर वर्गों के लिए स्वास्थ्य सेवाओं तक बेहतर पहुँच प्रदान करना था। इसी विषय को आगे बढ़ाते हुए भारत सरकार ने राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन की शुरुआत की। भारत सरकार ने राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन का शुभारंभ वर्ष 2013 में किया था और इसके उपमिशन के रूप में राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन एनआरएचएम।
और राष्ट्रीय शहरी स्वास्थ्य मिशन एनयूएचएम को सम्मिलित किया गया था। एनआरएचएम और एनयूएचएम क्रमशः ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों में रहने वाले लोगों की स्वास्थ्य ज़रूरतों पर ध्यान देते हैं। अनेक राष्ट्रीय स्वास्थ्य कार्यक्रम जैसे राष्ट्रीय वेक्टर जनित रोग नियंत्रण, कुष्ठ रोग उन्मूलन, तपेदिक नियंत्रण, अंधता नियंत्रण और आयोडीन न्यूनता विकार नियंत्रण कार्यक्रम राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के अंतर्गत आ गए हैं। पहले ये प्रोग्राम सारे अलग अलग चल रहे थे, अब ये सभी राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के अंतर्गत चलाए जा रहे हैं। जैसा कि अभी हमने देखा कि राष्ट्रीय स्वास्थ्य कार्यक्रम जो हम चला रहे हैं कौन-कौन से हैं, इनके बारे में जानते हैं। इनको हम कुछ वर्गीकरण कर लेते हैं, आइए जानते हैं कैसे हैं। सबसे पहला है प्रजनन, मातृत्व, नवजात, बाल स्वास्थ्य और किशोर सेवाएं। इसमें कौन-कौन से प्रोग्राम आते हैं, आइए देखते हैं। जननी सुरक्षा योजना, राष्ट्रीय किशोर स्वास्थ्य कार्यक्रम, राष्ट्रीय बाल स्वास्थ्य कार्यक्रम, सार्वभौमिक टीकाकरण कार्यक्रम, मिशन इंद्रधनुष, प्रधानमंत्री सुरक्षित मातृत्व अभियान, नवजात शिशु सुरक्षा कार्यक्रम, राष्ट्रीय परिवार कल्याण कार्यक्रम। इनमें से कुछ कार्यक्रम ऐसे हैं जो अभी रिसेंटली ही, अभी हाल फिलहाल ही शुरू किए गए हैं, जैसे कि प्रधानमंत्री सुरक्षित मातृत्व अभियान, नवजात शिशु सुरक्षा कार्यक्रम आदि, ये अभी शुरू किए गए हैं। दूसरा है राष्ट्रीय पोषण कार्यक्रम, नेशनल न्यूट्रिशनल प्रोग्राम। इसमें आते हैं आपके राष्ट्रीय आयोडीन अल्पता विकार नियंत्रण कार्यक्रम, राष्ट्रीय फ्लोरोसिस रोकथाम एवं नियंत्रण कार्यक्रम, एनीमिया नियंत्रण हेतु राष्ट्रीय आयरन प्लस पहल, राष्ट्रीय विटामिन ए प्रोफिलैक्सिस कार्यक्रम, एकीकृत बाल विकास सेवाएं, मध्याह्न भोजन योजना। राष्ट्रीय पोषण कार्यक्रम का जो मेन उद्देश्य है कि लोगों में पोषण का प्रसार हो, उनके अंदर पोषण जाए, कुपोषण ना रहे बच्चों में, तो इसके लिए ये राष्ट्रीय पोषण कार्यक्रम चलाया जा रहा है। तीसरा है संक्रामक रोग नियंत्रण कार्यक्रम, कम्युनिकेबल डिजीज़ कंट्रोल प्रोग्राम। इसके अंतर्गत आते हैं एकीकृत रोग निगरानी कार्यक्रम, संशोधित राष्ट्रीय क्षय रोग नियंत्रण कार्यक्रम, राष्ट्रीय कुष्ठ रोग उन्मूलन कार्यक्रम, राष्ट्रीय वेक्टर जनित रोग नियंत्रण कार्यक्रम, राष्ट्रीय एड्स नियंत्रण कार्यक्रम, पल्स पोलियो प्रोग्राम, राष्ट्रीय वायरल हेपेटाइटिस नियंत्रण कार्यक्रम, राष्ट्रीय रेबीज नियंत्रण कार्यक्रम। चौथा है गैर संक्रामक रोग नियंत्रण कार्यक्रम, non communicable disease control programme. इसके अंतर्गत आते हैं राष्ट्रीय तंबाकू नियंत्रण कार्यक्रम, राष्ट्रीय कैंसर, मधुमेह, हृदय वाहिका रोग सीवीडी जिसे हम कहते हैं, और आघात, स्ट्रोक की रोकथाम एवं नियंत्रण कार्यक्रम, राष्ट्रीय बधिरता रोकथाम और नियंत्रण कार्यक्रम, राष्ट्रीय मानसिक स्वास्थ्य कार्यक्रम, राष्ट्रीय दृष्टिहीनता एवं दृष्टि क्षीणता नियंत्रण कार्यक्रम।
राष्ट्रीय बुजुर्ग स्वास्थ्य देखभाल कार्यक्रम, प्रधानमंत्री राष्ट्रीय डायलिसिस कार्यक्रम, राष्ट्रीय व्यावसायिक रोग नियंत्रण एवं उपचार कार्यक्रम, राष्ट्रीय जलन अभिघात निवारक और प्रबंधन कार्यक्रम। इनके अलावा कुछ हमारे कार्यक्रम ऐसे हैं जो कि स्वास्थ्य देखभाल प्रणाली को सुदृढ़ता प्रदान करते हैं, यानी कि हेल्थ सिस्टम स्ट्रेंथनिंग प्रोग्राम्स हैं। आइए उनके बारे में जानते हैं कौन-कौन से हैं। ये है आयुष्मान भारत योजना जो अभी प्रधानमंत्री द्वारा शुरू की गई है, प्रधानमंत्री स्वास्थ्य सुरक्षा योजना, लक्ष्य कार्यक्रम जिसमें प्रसूति गृह और शल्य चिकित्सा कक्ष में प्रसूता की देखभाल की गुणवत्ता में सुधार हेतु एक पहल के अंतर्गत यह प्रोग्राम चलाया जा रहा है, राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन एनएचएम। आइए अब इनके विषय जो हमने अभी तक राष्ट्रीय प्रोग्राम देखे हैं, राष्ट्रीय कार्यक्रम देखे हैं कि कौन-कौन से हैं, इनके विषय में थोड़ी-थोड़ी जानकारी प्राप्त करते हैं। यहाँ पर हमारे पास सीमित समय होने के कारण हम सभी जो हमारे कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं उनको नहीं देख पढ़ सकते हैं, लेकिन इनमें से हमने कोशिश की है कि कुछ के बारे में आपको बताया जाए। आइए देखते हैं राष्ट्रीय वेक्टर जनित रोग नियंत्रण कार्यक्रम। इस कार्यक्रम के अंतर्गत वेक्टर से उत्पन्न रोग जैसे मलेरिया, डेंगू, कालाजार, जापानी एंसेफ्लाइटिस व चिकनगुनिया आते हैं। इस कार्यक्रम का मुख्य उद्देश्य इन रोगों की रोकथाम तथा नियंत्रण दोनों हैं। वेक्टर का अर्थ है कि जो दूसरे अपने से बीमारी ना लेते हुए दूसरे के अंदर बीमारी उत्पन्न करता है, तो उसमें हम वेक्टर से उत्पन्न मच्छर का जैसे है इसमें, तो उसके लिए हम लेते हैं। इसमें मुख्य कार्य क्या है? कीटाणुनाशक दवाओं का छिड़काव के माध्यम से वेक्टर जनसंख्या कम करके संचारण रोकना। कोई उपरोक्त बीमारी होने पर यदि जैसे चिकनगुनिया या किसी को कालाजार आदि यदि हो गया है तो उस पर उचित दवा का प्रयोग करना, मामलों की शीघ्र पहचान और पूरा उपचार करना, सामुदायिक जागरूकता के लिए स्वास्थ्य शिक्षा कार्यक्रम चलाना, मेडिकल और नर्सिंग स्टाफ के प्रशिक्षण के माध्यम से पीएचसी, सीएचसी और अस्पतालों में त्वरित निदान और शीघ्र मामलों में के प्रबंधन को मजबूत करना। यहाँ पर एक हेल्थ वर्कर की ज़रूरत क्या पड़ती है कि उसका कार्य क्या है कि जल्दी से जल्दी इन रोगों की पहचान कराए और पूरा उपचार लोगों के बीच में उपलब्ध कराए और लोगों के बीच में इस रोग के प्रति जागरूकता को उत्पन्न करे, जिसके लिए वह स्वास्थ्य शिक्षा प्रोग्राम लोगों के बीच में चलाए। आइए अब देखते हैं गैर संक्रामक रोगों की रोकथाम और नियंत्रण कार्यक्रम, जिसके अंतर्गत है मधुमेह, हृदय वाहिका और स्ट्रोक। इसको हम N P C D C S के नाम से भी जानते हैं। इस कार्यक्रम के दो मुख्य घटक हैं, कैंसर और दूसरा है मधुमेह, सीवीडी और आघात। अभी हम इसमें मधुमेह, सीवीडी और आघात के बारे में पढ़ेंगे। कैंसर के विषय में हम आगे के कार्यक्रम में देखेंगे। N P C D का उद्देश्य अल्प संसाधनों का पर्याप्त उपयोग और सेवाओं तक जनसामान्य और रोगियों की पहुँच तथा इस कार्यक्रम की दीर्घकालिक स्थिरता सुनिश्चित करना है। इसका उद्देश्य क्या है? व्यवहार और जीवन शैली बदलाव के माध्यम से सामान्य गैर संक्रामक रोगों की रोकथाम एवं नियंत्रण। देखिए, जितने भी जो गैर संचारी डिजीज़ हैं, व्याधियाँ हैं, वो हमारे व्यवहार में, जीवन शैली में आए बदलाव के कारण है। तो इसलिए इसका मुख्य उद्देश्य है कि व्यवहार और जीवन शैली में बदलाव लाना, लोगों को इसके बारे में समझाना, ताकि हम इन रोगों से बच सकें। सामान्य गैर संक्रामक रोगों का शीघ्र निदान और प्रबंधन करना, सामान्य गैर संक्रामक रोगों की रोकथाम, निदान और उपचार के लिए स्वास्थ्य देखभाल के विभिन्न स्तरों पर क्षमता निर्माण करना। गैर संक्रामक रोगों के बढ़ते बोझ से निपटने के लिए सार्वजनिक स्वास्थ्य ढांचा मुख्यतः चिकित्सकों, पराचिकित्सकों और नर्सिंग स्टाफ के भीतर मानव संसाधन को प्रशिक्षित करना, उपशामक और पुनर्वास संबंधी देखभाल के लिए क्षमता स्थापित और विकसित करना। संशोधित राष्ट्रीय क्षय रोग नियंत्रण कार्यक्रम RNTCP, इसके अंतर्गत हम क्षय रोग अर्थात टीबी के विषय में बात करते हैं। तो तीन सप्ताह अथवा इससे अधिक समय तक खांसी और बलगम से पीड़ित व्यक्ति को जल्द से जल्द जांच के लिए अस्पताल भेजना, रोग के संक्रमण का पता चलने पर टीबी की औषधि नियमित रूप से लेने के लिए प्रेरित करना, जन्म के पश्चात सभी बच्चों को बीसीजी का टीका लगवाने के लिए प्रेरित करना और डॉट्स प्रणाली के द्वारा टीबी रोगियों के इलाज की व्यवस्था करना, यह सब इसका मुख्य उद्देश्य है। सार्वभौमिक टीकाकरण कार्यक्रम, यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम, यूआईपी भी इसे कहा जाता है। इस कार्यक्रम के अंतर्गत सरकार द्वारा गर्भवती महिलाओं, शिशुओं तथा बच्चों के टीकाकरण कार्यक्रम चलाया जाता है। विभिन्न टीकों को लगाकर बच्चों व गर्भवती महिलाओं को अनेक रोगों से बचाया जाता है। ये सभी टीके सरकारी अस्पतालों एवं स्वास्थ्य केंद्रों में निःशुल्क उपलब्ध कराए जाते हैं। तो टीकाकरण कार्यक्रम बहुत इम्पोर्टेंट है, लोगों को इसके विषय में जागरूक करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि यही एक ऐसे कार्यक्रम है जहाँ पे हम बचपन से ही बच्चों को बीमारियाँ होने से रोक सकते हैं और गर्भवती महिला को हम सुरक्षित रख सकते हैं ताकि आने वाले संतति भी सुरक्षित रहे और स्वस्थ उत्पन्न हो। ये टीकाकरण तालिका है जिसमें हम देख सकते हैं कि जो गर्भवती महिलाएं हैं उनको टीटी, जो हम टेटनस टॉक्सॉइड है, कब कब लगाना है। तो इसमें आप देखेंगे कि टेट, टेटनस वन है अर्ली प्रेगनेंसी में लगाते हैं, और टीटी टू है four weeks after TT one, कि जब आपने पहला टीटी लगा दिया है उसके एक महीने के पश्चात टीटी दूसरा लगना होता है।
और टीटी बूस्टर कब लगाते हैं? यदि दो उसको टीटी की डोज मिल चुकी हैं तीन साल में अगर वो फिर से गर्भवती होती है तो उसको एक टीटी बूस्टर लगाया जाता है। शिशुओं में बीसीजी जो कि जन्म के समय पर जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी लगा देना चाहिए। यदि किसी बच्चे को नहीं लगा जन्म के समय पे तो एक साल के भीतर उसे ये बीसीजी का इंजेक्शन लगवा ले, लगवा देना चाहिए। हेपेटाइटिस बी का इंजेक्शन ये भी जन्म के तुरंत पश्चात जहाँ तक संभव हो सके 24 घंटे के अंदर लगा देना चाहिए। ओपीवी ज़ीरो डोज ये भी जन्म के समय और या फिर 15 दिनों के भीतर लगा देना चाहिए। ओपीवी वन, टू और थ्री जो कि हम छः हफ्ते, दस हफ्ते और चौदह हफ्ते में लगाते हैं। फिर DPT one, two and three ये भी छः, दस और चौदह हफ्ते में। हेपेटाइटिस बी छः, दस और चौदह हफ्ते में लगाए जाते हैं। ये हम एक पूरा डोज लगाते हैं इसमें। मीज़ल्स नौवें महीने नौ से बारह महीने में लगाया जाता है। विटामिन ए की पहली डोज नाइन्थ मंथ में, नौवें महीने में मीज़ल्स के साथ दी जाती है। बच्चों के लिए डीपीटी बूस्टर सोलह से चौबीस महीने के अंतर्गत लगाते हैं और मीज़ल्स की सेकेंड डोज सोलह से चौबीस महीने में। ओपीवी बूस्टर ये भी सोलह से चौबीस महीने के अंदर लगाई जाती है। जैपनीज़ इंसेफ्लाइटिस, जिन क्षेत्रों में जैपनीज़ इंसेफ्लाइटिस का अधिक विस्तार है या प्रकोप है, वहाँ पर इन बच, उन बच्चों को 16 से 24 महीने के अंतर्गत यह टीका लगवाना होता है या उनको लगवाना चाहिए। विटामिन ए की सेकेंड डोज जो है आपको 16 महीने से ऊपर के बच्चों में 6 महीने तक पाँच साल तक दी जानी चाहिए। डीपीटी बूस्टर पाँच से छः साल की उम्र में लगाया जाता है और टीटी बूस्टर दस साल या दस साल में और सोलह साल की उम्र में लगाया जाता है। अब है प्रजनन एवं शिशु स्वास्थ्य कार्यक्रम RCH reproductive child and health programme. इसमें हम देखते हैं कि जो मातृ और शिशु कल्याण के बारे में ज़्यादा चर्चा की जाती है। परिवार कल्याण के विभिन्न घटक मातृ एवं शिशु कल्याण, मैटरनल एंड चाइल्ड वेलफेयर तथा शिशु स्वास्थ्य एवं सुरक्षित मातृत्व, child health and safe motherhood, सभी कार्य ये आरसीएच के अंतर्गत किए जाते हैं। इस कार्यक्रम में निम्न लक्ष्य समूहों को स्वास्थ्य सेवाएं प्रदान की जाती हैं। पंद्रह से उनचास वर्ष प्रजनन योग्य की महिलाएं हैं, उनके लिए यह स्वास्थ्य सेवाएं प्रदान करता है। पाँच वर्ष से कम आयु के बच्चे, स्कूली बच्चे, किशोरावस्था के बच्चे। कार्यक्रम की गतिविधियां क्या क्या हैं? प्रसव पूर्व एंटीनेटल देखरेख, प्रसव के दौरान अर्थात लेबर के टाइम पे मां तथा नवजात शिशु की देखभाल, प्रसव के उपरांत पोस्टनेटल देखभाल, परिवार नियोजन सेवाएं, रेफरल सेवाएं।
सुरक्षित गर्भपात, एमटीपी सेवाएं देना भी इसी प्रोग्राम के अंतर्गत है। प्रजनन तंत्र के संक्रमण पर नियंत्रण के लिए जांच व उपचार सेवाएं, बाल स्वास्थ्य शिविरों का आयोजन करना, प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों, सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्रों में 24 घंटे सुरक्षित प्रसव सेवाएं उपलब्ध कराना, ये सब आरसीएच के तहत आता है। राष्ट्रीय परिवार कल्याण कार्यक्रम NFWP, national national family welfare programme. Bharat दुनिया में पहला देश है जिसने वर्ष उन्नीस सौ बावन में परिवार नियोजन के लिए राष्ट्रीय कार्यक्रम शुरू किया था। यह कार्यक्रम प्रजनन स्वास्थ्य को बढ़ावा भी देता है और इसके साथ साथ मातृ, शिशु और बाल मृत्यु दर एवं रोग दर को भी कम करता है। सार्वजनिक स्वास्थ्य क्षेत्र स्वास्थ्य प्रणाली के अंतर्गत कार्यक्रम के माध्यम से विभिन्न स्तरों पर परिवार नियोजन सेवाएं प्रदान करता है। राष्ट्रीय परिवार कल्याण क्रम का जो मुख्य उद्देश्य है वह मातृ, शिशु और बाल मृत्यु दर को कम करना, रोग दर को कम करना, बच्चों के बीच में एक अंतर को रखना ताकि माँ को एक अच्छा टाइम मिल सके अपने शरीर को बनाने का या दोबारा से उस योग्य होने का कि वह गर्भवती हो सके और बच्चों की देखभाल अच्छे से कर सके। इसके अंतर्गत क्या-क्या कार्य किए जाते हैं? आईयूसीडी जैसे अंतर पद्धति पर बल देना, प्रसव उपरांत परिवार नियोजन सुविधाएं बढ़ाना, जिसके तहत संस्थागत प्रसव में PPIUCD postpartum intra uterine contraceptive device पर जोर देना, परिवार नियोजन पर मांग बढ़ाने और जागरूकता उत्पन्न करने के लिए आशा और केंद्रित आईसीसी या बीसीसी प्रयासों को शामिल करके गर्भ निरोधकों के समुदाय आधारित वितरण को सुदृढ़ बनाना। यहाँ पर आपका मेन रोल है कि आप लोगों को परिवार नियोजन के बारे में बताएं, गर्भ निरोधक तरीकों के बारे में बताएं, तो ये सब इस कार्यक्रम के अंतर्गत किए जाते हैं। पुरुष भागीदारी और पुरुष बंध्याकरण या बिना चीरा पुरुष नसबंदी को प्रोत्साहन देना, विभिन्न सुविधाओं में पोस्टर, सूचना पट जिसे हम होर्डिंग्स कहते हैं और अन्य ऑडियो तथा वीडियो सामग्री के रूप में जन जागरूकता गतिविधियों के आयोजन के लिए योजना और बजट बनाना। राष्ट्रीय एड्स नियंत्रण कार्यक्रम एनएसीपी, इसका मुख्य उद्देश्य है कि एचआईवी संक्रमण से लोगों को बचाना, रक्त एवं रक्त उत्पादों को सुरक्षा प्रदान करना, एचआईवी या एड्स रोग से संबंधित स्वास्थ्य शिक्षा को प्रभावी बनाकर जन समुदाय तक पहुंचाना, रोगी के परिवार के अन्य सदस्यों को आवश्यक स्वास्थ्य शिक्षा प्रदान करना, एचआईवी ग्रसित व्यक्तियों के पुनर्वास की व्यवस्था करना तथा उनके मनोबल को बढ़ाना, यौन संचारित रोगों जैसे सिफिलिस, सुजाक आदि के नियंत्रण के लिए सुरक्षित यौन संबंधों को बढ़ावा देने के लिए कंडोम के प्रयोग को बढ़ावा देना, एंटी रेट्रोवायरल थेरेपी को केंद्रों में निःशुल्क उपलब्ध कराना। साथ ही साथ इसका उद्देश्य है कि लोगों के भीतर इस जागरूकता को बढ़ाया जाए कि एचआईवी कैसे होता है या एड्स कैसे होता है, उनके तरीके, जो विस्तार का तरीका है वो लोगों के बीच में बताया जाए और उनसे बचा कैसे जाए, उनके बारे में जागरूकता पैदा करना इसका मेन उद्देश्य है, मुख्य उद्देश्य है। सबसे ज़्यादा है सुरक्षित यौन संबंध को बढ़ावा देने के लिए कंडोम का प्रयोग को बढ़ावा देना, ये इसके अंतर्गत बताया जाता है। राष्ट्रीय कैंसर नियंत्रण कार्यक्रम, इसका उद्देश्य क्या क्या है कि कैंसर का जल्दी पता लगाना, कैंसर के शीघ्र जांच कराने की व्यवस्था करना, कैंसर उपचार सुविधाओं को सुदृढ़ करना, कैंसर से बचाव हेतु लोगों को प्रभावी स्वास्थ्य शिक्षा प्रदान करना, जैसे महिलाओं द्वारा स्वयं छाती की जांच करने की शिक्षा देना, तंबाकू लेने से होने वाले नुकसान के बारे में बताना, कैंसर की अंतिम अवस्था से ग्रसित रोगियों के लिए दर्द निवारक देखभाल की व्यवस्था करना। आज के समाज में कैंसर भी एक बहुत जल्दी से या बहुत ज़्यादा होने वाली एक बीमारी हो गई है, तो जिसके नियंत्रण बहुत ज़रूरी है। तो यदि कैंसर का शुरुआती स्टेज पे पता चल जाता है तो उसका इलाज संभव है। इसीलिए इस प्रोग्राम को शुरू किया गया है कि कैंसर का जल्दी से जल्दी पता लग सके और उसकी शीघ्र जांच होकर के उसका उपचार शुरू हो सके। तो इसके लिए महिलाओं को कुछ चीज़ें बताई जाती हैं या महिलाओं को शिक्षा प्रदान की जाती है कि छाती का कैंसर की जांच वो स्वयं कैसे कर सकती हैं। तो उनके लिए उनको कुछ चीज़ें बताई जाती हैं, शिक्षा प्रदान की जाती है। तंबाकू से होने वाले नुकसान के बारे में बताना भी इस कार्यक्रम का मुख्य उद्देश्य है। राष्ट्रीय आयोडीन अल्पता विकार नियंत्रण कार्यक्रम, यह एक पोषण अभियान के जो न्यूट्रिशनल प्रोग्राम्स हमने देखे थे उसके अंतर्गत ये प्रोग्राम आता है। इसका उद्देश्य है आयोडीन की अल्पता विकार की भयावहता का आकलन करने के लिए सर्वेक्षण, क्योंकि आयोडीन की कमी से गॉइटर नामक रोग हो जाता है, जैसे आप चित्र में देख सकते हैं, इसमें घेंघा रोग जिसे हम आम भाषा में बोलते हैं वह हो जाता है। तो उसको नियंत्रित करने के लिए ये प्रोग्राम चलाया जा रहा है। सामान्य नमक की जगह आयोडीन युक्त नमक की आपूर्ति करना, आयोडीन के विस्तार की पहुंच का आकलन करने के लिए प्रत्येक पाँच वर्ष के बाद पुनः सर्वेक्षण करना, आयोडीन युक्त नमक का प्रभाव और आयोडीन न्यूनता विकृति सर्वेक्षण या पुनर्सर्वेक्षण कराना, आयोडीन युक्त नमक और मूत्र उत्सर्जन में आयोडीन की प्रयोगशाला निगरानी करना, स्वास्थ्य शिक्षा और प्रचार, ये सब इसके मुख्य उद्देश्य हैं। राष्ट्रीय अंधापन नियंत्रण कार्यक्रम एनबीसीपी, इसका मुख्य उद्देश्य है समुदाय में आँखों के स्वास्थ्य के लिए उचित स्वास्थ्य शिक्षा की व्यवस्था करना, इलाज के लिए मोबाइल नेत्र इकाई का गठन जो लोगों को समझा बुझाकर नेत्र जांच के लिए उत्प्रेरित कर सके, नेत्र की देखभाल के लिए स्थायी स्वास्थ्य सेवा की समुचित व्यवस्था, नियमित रूप से मोतियाबिंद का ऑपरेशन करना ताकि लोगों को अंधेपन से बचाया जा सके। इसके लिए सरकार बहुत सारे कार्य कर रही है, उसके अंतर्गत ये एक राष्ट्रीय कार्यक्रम चलाया जा रहा है, राष्ट्रीय अंधापन नियंत्रण कार्यक्रम। क्योंकि जब तक यदि आँखें नहीं होंगी तो मनुष्य इस संसार की सुंदरता को नहीं देख सकता। तो उन आँखों का स्वास्थ्य उनको उचित बनाए रखने के लिए ये कार्यक्रम चलाया जा रहा है। राष्ट्रीय बधिरता रोकथाम और नियंत्रण कार्यक्रम, इसका मुख्य उद्देश्य क्या है? बीमारी या चोट के कारण होने वाली परिहार्य बधिरता की रोकथाम करना, श्रव्य हानि एवं बहरेपन के लिए उत्तरदायी कर्ण समस्याओं की शुरू में ही पहचान, निदान एवं उपचार करना, बहरेपन से पीड़ित सभी आयु वर्गों के व्यक्तियों का चिकित्सीय रूप से पुनर्वास करना। बहरेपन वाले व्यक्तियों के लिए पुनर्वास कार्यक्रम की निरंतरता के लिए मौजूदा अंतर क्षेत्रीय संयोजनों को सुदृढ़ करना, उपकरण एवं सामग्री तथा प्रशिक्षण कर्मियों के लिए सहायता की प्रदानगी के जरिए कर्ण परिचर्या सेवाओं के लिए संस्थागत क्षमता को विकसित करना, साथ लोगों को जागरूक करना, इसके विषय में बताना कि कौन-कौन से कार्य ऐसे हैं जो नहीं करने चाहिए जिससे बहरापन आ सकता है। जैसे कि आप चित्र में देख सकते हैं कि रोड साइड चलते हुए किसी से कान साफ नहीं कराना चाहिए। एक तो कान में इन्फेक्शन होने का डर है, दूसरा पर्दा फटने का भी डर रहता है। तो इसलिए यदि आपको कान में कोई भी दिक्कत लगे, किसी आपको हेल्थ वर्कर होने के नाते यदि आपको पता चलता है कि कोई व्यक्ति या बच्चा कान के रोग से पीड़ित है, तो उसको तुरंत ईएनटी स्पेशलिस्ट के पास लेके जाएं और वहाँ पे उसका इलाज करवाएं। राष्ट्रीय कुष्ठ रोग उन्मूलन कार्यक्रम एनएलपी, प्रशिक्षित स्वास्थ्य कर्मचारियों द्वारा सक्रिय निगरानी के माध्यम से प्रारंभिक पहचान करना, मध्यम से कम प्रभावित स्थानिक क्षेत्रों, जिलों के नज़दीकी गांवों के केंद्रों या निर्धारित स्थान पर मल्टी ड्रग थेरेपी एमडीटी देकर मामलों का नियमित उपचार करना। रोग से जुड़े सामाजिक कलंक को दूर करने के लिए त्वरित स्वास्थ्य शिक्षा और जन जागरूकता अभियान का कार्यान्वयन करना, उपयुक्त चिकित्सा पुनर्वास और कुष्ठ रोग अल्सर देखभाल सेवाएं देना इस कार्यक्रम का मुख्य उद्देश्य है। स्कूल स्वास्थ्य कार्यक्रम, स्कूल हेल्थ प्रोग्राम, यह कार्यक्रम विशेष रूप से स्कूली बच्चों पर केंद्रित है, जिसका मुख्य लक्ष्य बच्चों के शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य का सुधार करना है। बच्चों की व्यक्तिगत स्वच्छता, पोषण, सुरक्षित पीने का पानी, योग की सुविधा, पर्यावरण स्वच्छता आदि इस कार्यक्रम के अंतर्गत आते हैं। स्कूल स्वास्थ्य कार्यक्रम के घटक क्या हैं? सामान्य स्वास्थ्य की जांच करना, एनीमिया पोषण संबंधी स्थिति की जांच करना, व्यक्तिगत स्वच्छता जैसे दांतों की जांच, त्वचा की स्थिति, आंखों की जांच आदि करना, व्यवहार समस्याओं के लिए परामर्श सेवाएं देना, विकृमिकरण डीवर्मिंग करना, टीकाकरण कार्यक्रम जैसे राष्ट्रीय टीका कार्यक्रम के अनुसार करना, दोपहर का भोजन मिड डे मील उपलब्ध कराना।
राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन एनआरएचएम, जैसा कि आपने देखा अभी पहले हमने जाना था कि राष्ट्रीय ग्रामीण जो ग्रामीण शहर ग्रामीण क्षेत्र हैं उन लोगों के लिए यह प्रोग्राम शुरू किया गया था। राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन ग्रामीण आबादी के लिए प्रभावी स्वास्थ्य देखभाल प्रदान करने के उद्देश्य से 12 अप्रैल 2005 में शुरू किया गया। महिलाओं और उनके स्वास्थ्य में सुधार सहित बच्चों के स्वास्थ्य के लिए वंचित समूहों, सार्वजनिक स्वास्थ्य को मजबूत बनाने में, सामुदायिक स्वास्थ्य को सक्षम बनाने में, सेवा वितरण की कुशलता को बढ़ाने के लिए इसका विस्तार किया गया था। इसका लक्ष्य क्या है? बाल मृत्यु दर एवं मातृत्व मृत्यु दर में कमी लाना, महिला स्वास्थ्य, बाल स्वास्थ्य, जल, शौचालय व स्वच्छता, प्रतिरक्षण एवं पोषाहार जैसे सार्वजनिक स्वास्थ्य सुविधाओं तक सार्वभौमिक पहुंच सुनिश्चित करना, स्थानिक बीमारी के साथ साथ संचरणीय एवं गैर संचरणीय बीमारी की रोकथाम एवं नियंत्रण, एकीकृत बृहद प्राथमिक स्वास्थ्य सुविधा को सुलभ बनाना, जनसंख्या स्थिरीकरण एवं लैंगिक तथा जनसांख्यिकी संतुलन बनाना, स्थानीय स्वास्थ्य परंपरा एवं मुख्यधारा आयुष को पुनर्जीवित करना, स्वस्थ जीवन शैली को बढ़ावा देना, जननी सुरक्षा योजना का सही ढंग से कार्यान्वयन। ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन के तहत कुछ मुख्य प्रोग्राम आते हैं या प्रमुख कार्यक्रम आते हैं जो कि हैं ग्रामीण स्वास्थ्य स्वच्छता एवं पोषण दिवस कार्यक्रम और जननी सुरक्षा योजना। वीएचएसएनडी का उद्देश्य जो भी हमने पढ़ा कि इसमें गाँवों में सुरक्षा, स्वच्छता, पोषण के लिए ये कार्यक्रम किया जाता है। यह दिवस प्रत्येक आंगनवाड़ी केंद्र स्तर पर महीने में एक बार खास तौर से बुधवार को आयोजित किया जाता है। इसमें एएनएम एवं अन्य स्वास्थ्य कार्यकर्ता समय पर आंगनवाड़ी केंद्र पर मौजूद रहकर स्वास्थ्य एवं पोषण संबंधी सारी सुविधाएं उपलब्ध कराते हैं। मातृ तथा शिशु मृत्यु दर में कमी लाना, एनवीबीडीसीपी के अंतर्गत आने वाले संक्रामक रोगों की रोकथाम और इससे ग्रस्त लोगों की संख्या में कमी लाना, कुपोषण की दर में कमी लाना, स्वास्थ्य के सुरक्षात्मक एवं प्रोत्साहक आयामों को समुदायों के बीच उजागर करना इसका मुख्य उद्देश्य है। जननी सुरक्षा योजना राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन के अंतर्गत प्रजनन एवं शिशु स्वास्थ्य कार्यक्रम के तहत माता एवं शिशु की मृत्यु दर को घटाना प्रमुख लक्ष्य है रहा है। तो इसके अंतर्गत गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाली महिलाओं को संस्थागत प्रसूति कराने के लिए एक हज़ार रुपये की आर्थिक सहायता प्रदान की जाती है। जननी सुरक्षा योजना की शुरुआत संस्थागत प्रजनन को बढ़ावा देने के लिए की गई थी, जिससे माता एवं नवजात शिशुओं को गर्भ से संबंधित जटिलताओं एवं मृत्यु से बचाया जा सके।
जननी सुरक्षा योजना का मेन उद्देश्य यही है कि मातृ और शिशु दर में कमी लाना, ताकि एक स्वस्थ माता ही स्वस्थ बच्चे को जन्म दे सकती है, इसलिए इस योजना की शुरुआत की गई थी। तो शिक्षार्थियों, अभी हमने कुछ राष्ट्रीय स्वास्थ्य कार्यक्रम के विषय में जाना कि इनके माध्यम से सरकार की एक ही महत्वाकांक्षी योजना है कि लोगों को एक बेहतर जीवन दिया जा सके, उनके जीवन स्तर में, स्वास्थ्य में सुधार लाया जा सके, ताकि वे एक जीवन, बेहतर जीवन जी सके और एक कुशल राष्ट्र का निर्माण कर सकें। तो इसमें आपका बहुत महत्वपूर्ण योगदान है कि लोगों को समय से या जो प्रोग्राम या जो कार्यक्रम सरकार के तहत चलाए जा रहे हैं उनकी जानकारी लोगों के बीच पहुंचाना, उनको क्या-क्या सुविधाएँ इस प्रोग्राम में दी जाती हैं उनके विषय में बताना, ये सब आपका मुख्य कार्य है कि आप इन सबको जानें और लोगों के बीच में जन शिक्षा के द्वारा लोगों के बीच में जागरूकता उत्पन्न करें। आशा है कि ये सब जो हमने यहाँ पे प्रोग्राम पढ़े हैं इनसे आपको कुछ मदद मिलेगी और आप आगे अच्छा करने में सक्षम होंगे। और जो लोग इससे संबंधित हैं या जो नहीं हैं उनको भी एक महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त हुई होगी, ऐसी हमारी आशा है। आपके अच्छे भविष्य की कामना करते हुए धन्यवाद।